ड्रॉ में रखा नहीं, मंगवा लो तुरंत ही। Hello and Jai Hind student, welcome back to your own channel Sir Tarun Rupani, exclusive channel for ICSE board students. हाँ, ये चैनल सिर्फ और सिर्फ आपके लिए डेडिकेटेड है, मेरे सुपरस्टार्स के लिए। सिर्फ दो क्लासेस नाइन्थ एंड टेंथ को हम इस चैनल पे कैटर कर रहे हैं, और वो भी आईसीएसई बोर्ड के। हाँ, मेरे rising star for class nine and superstars for class ten. तो आज की बारी है Spectrum की। हाँ, Spectrum, अरे आप स्क्रीन पे Spectrum देख रहे हैं, ये जो सतरंगी छटा देख रहे हैं, अरे मुझे भी देख रहे हैं। चलिए, यही है spectrum, the colour band of seven colours, इसे कहते हैं Spectrum. आपने जरूर देखा होगा रेनबो के टाइम पर, आजकल तो वैसे भी बारिश का मौसम चल रहा है, और आपने देखा होगा कि कभी रेन के साथ अगर सनी वेदर हो जाता है, हाँ रेनफॉल पड़ रही है और सन आ जाए, तो आप देखेंगे कि सात रंग आपको दिखाई दे रहे हैं। तो क्यों बनता है Spectrum, कैसे बनता है Spectrum, और Spectrum के क्या टाइप्स हैं, मतलब विजिबल और इनविजिबल Spectrum, आज यही हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। एक आपको और इंफॉर्मेशन दे दूं कि जब हम इस पूरे चैप्टर को फिनिश कर रहे हैं तो आपके लेटेस्ट सिलेबस को हम फॉलो कर रहे हैं। हम फॉलो कर रहे हैं 24, यस 23 24 लेटेस्ट सिलेबस फॉलो कर रहे हैं। तो इसीलिए पूरा चैप्टर मिस आउट मत करिएगा, क्योंकि यहां पढ़ लिया तो कहीं और कुछ भी खोजने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं ये प्रिज्म क्या बला है। तो प्रिज्म एक ट्रायंगुलेटेड ग्लास है, पांच प्लेन सरफेसेस का एक ऑब्जेक्ट है, ये तो आप जानते हैं। पर प्रिज्म क्या कर सकता है? प्रिज्म एक लाइट को पास करने पर बेंट कर देता है। क्यों करता है, कैसे करता है, आइए इसी पे समझना है। तो अगर एक रे ऑफ लाइट पास करती है और one medium to another pass कर रही है, तो हम लोग जानते हैं उसमें रिफ्रैक्शन होता है। पर प्रिज्म में क्या होता है, जब लाइट रे फर्स्ट सरफेस, हमारा फर्स्ट सरफेस है ए बी, आप देखेंगे स्क्रीन पर आपका फर्स्ट सरफेस क्या है, ए बी। इस ए बी पर लाइट रे क्यू नाम के पॉइंट पे इंसिडेंट हो जाती है। हो गया इंसिडेंट रे। अब इंसिडेंट रे कहां से जा रही है, रेरर से डेंसर की तरफ जा रही है। इसका मतलब है लाइट रे क्या करेगी, बेंड तो करेगी करेगी। अब आप देखेंगे लाइट रे क्या हो जा रही है, बेंट हो जा रही है। ठीक है, अगर नॉर्मल आप मुझसे पूछेंगे तो मैं कहूंगा इसका नॉर्मल ये रहा, ये है नॉर्मल, है ना, नॉर्मल से बेंट कर जा रही है।
कर जा रही है। अब ये लाइट रे बन गई रिफ्रैक्टेड रे। ये जो अंदर लाइट रे दिख रही है, मैं लिख दे रहा हूं short form R R, refracted ray. और जब ये वापस डेंसर से रेयरर मीडियम की तरफ आ रही है, फिर ये बेंड कर जा रही है, बन जा रही है इमरजेंट रे। तो ये तो आपको मालूम है। अब ये इंसिडेंट रे जो प्रोड्यूस कर दी जाए तो, और इमरजेंट रे को बैकवर्ड प्रोड्यूस कर दे तो क्या होगा? तो इन दोनों के बीच में बनेगा एंगल ऑफ डेविएशन। क्या है एंगल ऑफ डेविएशन? बताता है लाइट की एबिलिटी टू बेंड, हाँ झुकना, मुड़ना। तो एंगल ऑफ डेविएशन क्या बताता है? कितनी लाइट बेंड कर रही है, कितनी लाइट झुक रही है, टर्न कर रही है। हाँ, इसी को कहते हैं एंगल ऑफ डेविएशन। अगर हमें मेजर करना हो एंगल ऑफ डेविएशन, सिंबल है क्या एंगल ऑफ डेविएशन का? ये इस तरह से डेल्टा, ये सिंबल यूज करेंगे आप। और इसकी वैल्यू, जो ये एंगल ऑफ डेविएशन आप देख रहे हैं यहां पर, इसकी वैल्यू हो जाएगी ये D1 और D2। कैसे? आप अगर ध्यान से देखेंगे तो एंगल ऑफ डेविएशन एक ट्रायंगल के बाहर बन रहा है, ये रहा ट्रायंगल के बाहर बन रहा है। तो angle of deviation is equal to sum of the deviations D1 and D2। हाँ, सिंबॉलिकली हमने लिख दिया D1 और D2, इस दोनों का सम होता है एंगल ऑफ डेविएशन। आइए आगे बढ़ जाते हैं। अब एंगल ऑफ डेविएशन तो आपको पिछले चैप्टर भी आपने पढ़ा था। अब एंगल ऑफ डेविएशन किस पे डिपेंड करता है, ये तो आपने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था कि डिपेंड करता है एंगल ऑफ इंसिडेंस पे और डिपेंड करता है एंगल ऑफ प्रिज्म पे। हाँ, एंगल ऑफ डेविएशन दोनों पे डिपेंड करता है। बट आज का टॉपिक क्या है हमारा? आज का हमारा टॉपिक है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पर। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हाई होगा, एंगल ऑफ डेविएशन भी हाई होगा। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अब किस पे डिपेंड करता है, ये वाला टॉपिक है हमारा आज। आज इस पे बहुत ध्यान देना है क्योंकि सारा Spectrum इसी पर बात पे टिका हुआ है। किस बात पे टिका हुआ है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है? हाँ, अगर मुझसे पूछेंगे तो सिंबॉलिकली ऐसे म्यू साइन बना देंगे, ये हो जाएगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का साइन, और इसका फॉर्मूला होता है sine I, that is sine of angle of incidence upon sine R. ये भी एक फॉर्मूला है। और या तो आपने पढ़ा है refractive index is equal to speed of light in air ऊपर upon speed of light in that medium. मतलब हम जिस भी मीडियम से कंपेयर करें एयर को या वैक्यूम की स्पीड को, वो बन जाएगा क्या? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो लाइट की स्पीड किस पे डिपेंड करती है? कलर और वेवलेंथ पे डिपेंड करती है। कैसे डिपेंड करती है? हाँ, एक बेसिक सा एग्जांपल दूंगा, अभी आपको याद आ जाएगा।
कभी आपने ध्यान दिया है ट्रैफिक लाइट में लाल रंग की ही बत्ती क्यों लगी रहती है रोकने के लिए? हाँ, रेड को ही ट्रेन सिग्नल्स देख लेती हैं दूर से और गाड़ियां रोक लेती हैं। तो रेड लाइट ही क्यों स्टॉपिंग करने के लिए, हाँ, खतरे की निशानी के लिए सिंबल यूज किया गया है। कभी सोचा है आपने? जी, इसका जवाब इसी में ही है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में इसका जवाब कि refractive index of red is lowest among all lights. सारे विजिबल लाइट्स में सबसे कम बेंट करती है, सबसे कम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है रेड का। समझ गया है? इसीलिए रेड लाइट को यूज करते हैं। दूर से ही ड्राइवर देख लेता है ट्रेन का कि लाल बत्ती जल रही है और ट्रेन का ब्रेक लगा देता है अगर ट्रेन रोकनी होती है तो। अब समझ में आया कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का क्या काम है, कलर का क्या काम है। और आज हमको इसी पे ही डिटेल डिस्कस करना है, क्योंकि spectrum is all about colours, all about light and colours. चलिए समझते हैं कैसे ये कलर लाइट हमारे पर इफेक्ट डालती है। और थोड़ा समझते हैं, एंगल ऑफ डेविएशन कलर पर डिपेंड करता है। हाँ, मैंने बताया एंगल ऑफ डेविएशन कलर पर डिपेंड करता है। तो हर लाइट, हर लाइट का यस जो कलर है, हाँ, उसके वेवलेंथ की वजह से है। क्या चीज? कलर वेवलेंथ की वजह से है। और हर लाइट की स्पीड, लाइट की स्पीड मीडियम में चेंज होती रहती है। सेम मीडियम रहेगा तो स्पीड सेम रहेगी, पर अगर वन मीडियम से लाइट दूसरे मीडियम में जा रही है तो पक्का है कि स्पीड उसकी चेंज होगी। क्यों? अरे भाई मीडियम पे डिपेंड करता है। रेयरर मीडियम है तो स्पीड ज्यादा होगी, जैसे लाइट एयर में मूव कर रही है तो स्पीड ज्यादा होगी, पर लाइट ग्लास में मूव कर रही है, वाटर में मूव कर रही है तो स्पीड एयर से कम हो जाएगी। समझ गए? तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की हम बात करें अगर, जिसको हम कहते हैं बेंटिंग एबिलिटी की बात करें, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ग्लास का, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाटर का, सबका अलग अलग है। समझ गए? सबसे ज्यादा जो लाइट बेंट हो रही है वो सबसे ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाली बॉडी में हो रही है। जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हाई होगा, लाइट उतना ज्यादा उसकी बेंट करेगी। आइए, जब हम वो लाइट जो हम और आप देख पाते हैं, हाँ आपने जरूर देखा होगा रेनबो, जरूर कभी ना कभी आपने देखा होगा। क्या कहते हैं, नहीं देखा है? अभी मैं बैठे बैठे आपको रेनबो दिखा दूं क्या? क्या कहते हैं, नहीं? देखिए, जब हम रेनबो की बात करते हैं, सात रंग की बात करते हैं, तो आप अपने स्केल पे भी देख लेते हैं। आपके पास जो रूलर है ना, हाँ, जिस रूलर से आप लाइन ड्रॉ करते हैं, स्पेशली जो ट्रांसपेरेंट वाला रूलर है, है ना, जरा उसको लाइट में करके ऐसे करके देखिए, आपको दिखाई देगा कि उसमें सात रंग दिखाई दे रहे हैं। हाँ, देखिएगा जरूर से।
तो आपके रूलर में भी क्या है, Spectrum बना हुआ है। कहीं रूलर में आपके जो जो स्केल है आपके पास, जैसे हम रूलर कहते हैं, स्केल कहते हैं, उसमें भी सात रंग दिखाई देते हैं। हाँ, रूलर का ये वाला पोर्शन देखिए, आपको दिखाई देगा ऐसे वाला, है ना। आपके रूलर में ऐसे पोर्शन बना होता है, देखा दीजिएगा, है ना। अपने ट्रांसपेरेंट रूलर की बात कर रहे हैं, स्टील वाले रूलर की बात नहीं कर रहे हैं। इस पोर्शन से देखिए लाइट को जरा सा करके देखिए तो, हाँ करके देखिए, हाँ बड़ा मजा आएगा आपको। आपको यहां पर कलर दिखाई देंगे इस जगह पे, हाँ थोड़े मिक्स ऑफ कलर दिखेंगे, रेड येलो ब्लू दिखेगा। यही है आपका इम्प्योर Spectrum. सर इंप्योर को बोल रहे हैं क्योंकि इसमें जो कलर लाइट्स हैं वो आपस में मर्ज हो गई हैं। हाँ, प्योर Spectrum होगा तो सारी लाइटें क्लियर क्लियर क्या हो जाएंगी, डिस्टिंक्ट दिखाई देंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो लाइट की जब हम बात कर रहे थे, विजिबल लाइट की बात कर रहे थे, रेड लाइट का वेवलेंथ ध्यान से देख लीजिएगा, नंबर याद करना जरूरी है। रेड लाइट का वेवलेंथ सिंबल है ये लैम्डा, ये बनाया उल्टा वाई, वाई को लटका दिया नीचे की तरफ, समझ गए, वाई को पलट दिया नीचे, बन गया क्या, लैम्डा। ये है, ये है हमारा वेवलेंथ, ठीक है, वेवलेंथ का सिंबल। और रेड लाइट की वेवलेंथ कितनी है, 8000 एंगस्ट्रॉम। क्या ये ए पे जो डॉट लगा है क्या बताता है, एंगस्ट्रॉम। एंगस्ट्रॉम की वैल्यू कितनी होती है, 10 to the power minus ten metre, समझ गए। तो रेड की वेवलेंथ सबसे हाईएस्ट है, ध्यान सुनिएगा मेरी बात को, रेड की वेवलेंथ सबसे हाईएस्ट है, पर रेड की फ्रीक्वेंसी सबसे लोएस्ट है कलर लाइट में। विजिबल Spectrum में सबसे कम फ्रीक्वेंसी रेड की है, पर सबसे हाईएस्ट वेवलेंथ, देख लीजिए वेवलेंथ का नंबर याद कर लीजिए, 8000 किसका है, रेड का है। और आ जाइए वॉयलेट की तरफ, वॉयलेट की वेवलेंथ सबसे छोटी है और फ्रीक्वेंसी सबसे हाई है। इसका मतलब है वॉयलेट लाइट सबसे ज्यादा बेंट करेगी, सबसे ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, सबसे ज्यादा नीचे झुकेगी, इसीलिए वॉयलेट कलर आपको हर तरफ दिखाई देता है। आपकी प्रकृति में आप देखेंगे आपको वॉयलेट कलर, हाँ आसमान भी वॉयलेट हो जाता है। चलिए रीजन यही है क्योंकि सबसे ज्यादा वो स्प्रेड करता है। तो जब व्हाइट लाइट एक प्रिज्म पे पड़े तो वो सात रंग बनेगी। ये खोजने वाला व्यक्ति कौन है? सर इसाक न्यूटन। अब क्या हुआ, इसके पीछे कहानी है। इस एक्सपेरिमेंट को करने से पहले एक कहानी बताता हूं। तो सर इसाक न्यूटन आप जानते हैं दुनिया के इस सदी के महानतम साइंटिस्ट हैं। हाँ, साइंटिस्ट ऑफ द सेंचुरी के नाम से जाने जाते हैं सर इसाक न्यूटन। तो सर इसाक न्यूटन बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स करते थे डिस्टेंट ऑब्जेक्ट्स पे, खास करके जो प्लेनेटरी ऑब्जेक्ट्स हैं उन पे वो बहुत सारा रिसर्च करते हैं। तो उन्हीं में से एक रिसर्च था refraction of the light, refraction of heavenly bodies की लाइट। तो उन्होंने देखा कि हमारा लेंस जो है, सर इसाक न्यूटन ने देखा कि हमारे लेंस के एंड में क्या हो रहा है, कलर लाइट दिखाई दे रही है।
बोले लगता है लेंस पुराना है इसीलिए कुछ प्रॉब्लम आ रही है, चलो कोई बात नहीं। अगली बार उन्होंने जब एक्सपेरिमेंट किया तो एक पॉलिश्ड लेंस, एक नया लेंस लिया और फिर एक्सपेरिमेंट किया refraction of light of the heavenly bodies. देखा अरे इसमें भी रंग दिखाई दे रहा है। तो वो समझ गए कि गड़बड़ हमारे लेंस में नहीं है, गड़बड़ कहीं और है। हाँ, पता करो कहां है गड़बड़, और उन्होंने ये एक्सपेरिमेंट कर डाला। आओ, ये एक्सपेरिमेंट बहुत सिंपल एक्सपेरिमेंट है जो ये साबित कर देगा कि एक सफेद लाइट, मोनोक्रोमेटिक लाइट, क्या एक सिंगल कलर की लाइट, व्हाइट लाइट की बात कर रहा हूं, इसमें एक व्हाइट लाइट सात रंगों से मिलकर बनी है, ये उन्होंने साबित कर दिया। आइए देखें तो न्यूटन ने क्या किया, एक छोटे से अपर्चर से, एक छोटे से छेद से, खिड़की के छेद से क्या किया, व्हाइट लाइट को पास किया एक प्रिज्म में। ये रहा प्रिज्म, ये रहा प्रिज्म, एक व्हाइट लाइट को प्रिज्म में स्ट्राइक किया। ये रहा फर्स्ट सरफेस, ये जो ए बी है इसको कहेंगे क्या, फर्स्ट सरफेस, पहला सरफेस प्रिज्म का। और ये रहा एसी, ये लिखा है एसी, ये रहा सेकंड सरफेस। तो उन्होंने देखा, क्या देखा उन्होंने, उन्होंने देखा कि लाइट जो है पहले सरफेस पे, फर्स्ट सरफेस पे बेंट हो रही है, देखिए, पर सेकंड सरफेस से क्या हो जा रही है, रिफ्रैक्ट हो जा रही है। ध्यान से सुनिएगा, रिफ्रैक्ट हो जा रही है और सात रंग प्रोड्यूस कर रही है। ये पहली बार था कि एक स्क्रीन पर, एक सफेद स्क्रीन पर सफेद लाइट सात रंगों में टूट रही थी, ऐसा पहली बार हो रहा था। और ये करने वाले कोई और नहीं थे, सर आइजैक न्यूटन थे, दुनिया के महान इकोनॉमिक साइंटिस्ट। तो नतीजा क्या हुआ, उन्होंने क्या देखा कि वॉयलेट सबसे नीचे है और रेड कलर सबसे ऊपर है। सबसे नीचे है मतलब सबसे ज्यादा बेंट कर रहा है, सबसे ज्यादा डेविएशन है वॉयलेट लाइट में, और सबसे कम बेंट कर रही है, सबसे दूर तक देखने लायक लाइट कौन सी है, रेड लाइट है, क्योंकि वो बेंट ही नहीं करती है। इसीलिए रेड लाइट को हम लोग क्या करते हैं, डेंजर सिग्नल्स के रूप में यूज करते हैं। किसी को वार्निंग देना हो, किसी को दूर तक मैसेज पहुंचाना हो तो लाइट जला करके मैसेज पहुंचा सकते हैं, रेड लाइट जला के पहुंचा सकते हैं। समझ गए ना? इसीलिए एयरपोर्ट्स में, ट्रेन में, सिग्नल्स के रूप में सब जगह रेड लाइट का इस्तेमाल होता है, क्योंकि रेड लाइट बेंट नहीं करती है। अब आते हैं कि क्या हो रहा है इस Spectrum में, ये है क्या, आइए देखें एक एक करके डेफिनेशन से समझें। तो देखा कि जो बैंड ऑफ लाइट है वो Spectrum है। आपने ये भी देखा कि इसका नाम विबग्योर से याद किया जा सकता है, और आपको यह भी पता चल गया कि एक व्हाइट लाइट, एक सिंगल लाइट, व्हाइट लाइट किससे बनी हुई है, लार्ज नंबर ऑफ वेवलेंथ से बनी हुई है, अर्थात पॉली, पॉलीक्रोमेटिक लाइट से बनी हुई है। क्या चीज? पॉलीक्रोमेटिक, पॉली मतलब मैनी, क्रोमेटिक मतलब कलर्स।
तो व्हाइट लाइट स्पेक्ट्रल कलर से बनी है और वो सात स्पेक्ट्रल कलर्स विबजियोर के नाम से जाने जा सकते हैं। क्या कीवर्ड है? विबजियोर। हाँ, अरे फुल फॉर्म है ना भाई, वॉयलेट इंडिगो, उसका क्या कर दिया, शॉर्ट फॉर्म बना दिया, विबजियोर बन जाएगा। आता है डिस्पर्जन क्या है, क्या वर्ड है डिस्पर्जन? डिस्पर्स हो जाओ, कहते हैं फैल जाओ। हाँ, अगर जब अपने स्कूल से तुम लोग सब अपने अपने घर की तरफ निकल जाते हो, जब स्कूल की बेल ऑफ होती है, छुट्टी हो जाती है लास्ट पीरियड के बाद, तो घंटी बजने के बाद कहां जाते हो? सब लोग अपने अपने घरों की तरफ पड़ जाते हो। क्या कहते हो? डिस्पर्स हो जाते हो, फैल जाते हो, स्कैटर हो जाते हो। बस इसी वर्ड से बनाया गया है। तो जो फिनोमिना स्प्लिटिंग, स्प्लिट मतलब ब्रेक, क्या करना? ब्रेकिंग करना। किसका ब्रेक होना है? व्हाइट लाइट का ब्रेक होना है, उसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स कलर में सात रंगों में ब्रेक होना है। इस प्रोसेस को, इस फिनोमिना को हम कहते हैं डिस्पर्जन। क्लियर है? Splitting, breaking of white light. जबकि जो सात रंग दिख रहे हैं, वो जो बैंड सात रंग का दिख रहा है, एक साथ जो सात रंग दिख रहे हैं, उस समूह को कहते हैं Spectrum. ठीक है, वो सात रंग जो एक साथ दिख रहे हैं, जिसे हम बैंड कह रहे हैं, उसे हम कहते हैं क्या? Spectrum. अब हो क्यों रहा है डिस्पर्जन, क्या रीजन दिया है डिस्पर्जन का? तो मैंने पहले ही बताया, डिस्पर्जन का रीजन है change of speed of light, क्योंकि लाइट का स्पीड उसके कलर पे डिपेंड करता है, उसके वेवलेंथ पे डिपेंड करता है। ध्यान से सुनिएगा, उसके कलर पे डिपेंड करता है, उसके वेवलेंथ पे डिपेंड करता है। और सबसे ज्यादा, यस, सबसे ज्यादा बेंड करता है वॉयलेट कलर, क्योंकि वॉयलेट की फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है। क्या चीज? फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा वॉयलेट कलर की है। और सबसे लोएस्ट किसकी फ्रीक्वेंसी है? रेड की। इसीलिए रेड क्या होता है? सबसे लीस्ट बेंड करता है। आइए, अब जब हम प्रिज्म की बात कर रहे हैं तो प्रिज्म में दो सरफेसेस आपने देखे। कौन कौन से सरफेस देखे? ये रहा पहला सरफेस, ये रहा पहला सरफेस ए बी, ये है फर्स्ट सरफेस, और ये रहा ए सी सेकंड सरफेस। दो सरफेस है। तो व्हाइट लाइट आती है, इस पहले सरफेस से टकराती है। यहां पर फर्स्ट सरफेस में क्या होता है? यहीं पर हो जाता है डिस्पर्जन। इसका मतलब है व्हाइट लाइट सात रंगों में यहीं टूट जाती है, यहां के नहीं टूटती है, गलत मत सोचिएगा। कहां? यहीं से सात रंग निकलते हैं, यहीं से एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात। अब ध्यान रखेंगे बात को, डिस्पर्जन मतलब स्प्लिटिंग। हां, कहां से स्प्लिटिंग शुरू हो जाती है? फर्स्ट सरफेस से, इस पहले सरफेस से एबी से ही डिस्पर्जन हो जाता है। पर ये सेकंड सरफेस में क्या होता है? यहां वाले सरफेस में क्या होता है? एसी में क्या होता है? जो ये सेकंड सरफेस है, यहां क्या हो रहा है? यहां से ये रिफ्रैक्शन करती है, अर्थात बेंट कर जाती है। हाँ, bending of light, when light passes from one transparent medium to another, it bends and this is called as refraction. और यहां पे आप देखेंगे लाइट क्या हो जाएगी, बेंट हो जाएगी और V I B G Y O R VIBGYOR form करेगी। समझ गए? तो डिस्पर्जन फर्स्ट सरफेस पे, रिफ्रैक्शन सेकंड सरफेस पे, और इन दोनों सरफेसेस पे होता है डेविएशन। क्या होता है डेविएशन? कहां होता है? बोथ सरफेस में। यह भी बात याद रखिएगा कि प्रिज्म राइट लाइट्स नहीं पैदा कर रहा है, कलर नहीं पैदा कर रहा है। प्रिज्म के पास खुद के रंग नहीं है। इसका मतलब है ये एक व्हाइट लाइट है, ये एक व्हाइट कलर की लाइट है और ये यही ब्रेक हो जा रही है, यही स्प्लिट हो जा रही है। कैसे साबित करें ये कह रहे हो? आओ साबित करते हैं कि व्हाइट लाइट ही सात रंगों में ब्रेक हुई है, प्रिज्म ने कोई लाइट पैदा, कलर पैदा नहीं किया है। कैसे प्रूव करें? आओ इसके लिए एक और एक्सपेरिमेंट देखेंगे। ये एक्सपेरिमेंट भी आइजैक न्यूटन ने किया था, हमने इसका नाम दिया रिकॉम्बिनेशन ऑफ लाइट्स। तो इसमें क्या करेंगे, इसमें दो प्रिज्म लेंगे। पहला प्रिज्म सीधा रख देंगे, ये रहा, आप देख पाएंगे पहला प्रिज्म P1, दूसरा प्रिज्म इन्वर्टेड कर देंगे। हम देखेंगे कि एक व्हाइट लाइट को सात रंग में पहला प्रिज्म ब्रेक करेगा, स्प्लिट करेगा, डिस्पर्स करेगा। आप सात रंग देख पा रहे हैं। और सेकंड प्रिज्म P2, ये रहा P2, सेकंड प्रिज्म इस सातों लाइट को रिकंबाइन कर रहा है और व्हाइट लाइट में कन्वर्ट कर रहा है। तो हेंस प्रूव कि the prism does not have its own color, it does not produce any color of its own, it is the white light that breaks into the seven colors. क्या तुम भी देखना चाहते हो घर में ये प्रोसेस? तो एक आसान तरीका है, एक क्या करो, हाँ तुम लोग के लिए एक एक्सपेरिमेंट कह रहा हूं। एक कार्डबोर्ड लो, एक कार्डबोर्ड लो, कि कैसा, एक सर्कुलर कार्डबोर्ड लो, इसको सेवन पार्ट्स में ब्रेक कर दो। कितने पार्ट्स चाहिए आपको? सेवन, ठीक है, सेवन इक्वल पार्ट्स में इसको ब्रेक कर दो और V I B G Y O R, क्या हो गया? विबजियोर हो गया। इस विबजियोर को, विबजियोर को क्या करो, बना करके कलर करके इसको तेजी से स्पिन करो, आप देखोगे कि you will see white light. हाँ, अपने फैन में भी ऐसा कर सकते हो। तुम्हारे फैन का जो नीचे का बेस है ना, हाँ ऊपर देखो राउंड सा बेस है ना, उसमें भी सात रंग अगर कर दिए जाएं तो नीचे से देखोगे तो जब ये फैन चलने लगेगा तो व्हाइट लाइट दिखेगी और जब रुक जाएगा तो सात रंग दिखेंगे, है ना, कमाल की चीज। चलो तो अभी तक तो जो Spectrum पढ़ रहे थे वो Spectrum पढ़े थे जो आप देख सकते हैं, हम इसे कहते हैं विजिबल Spectrum क्योंकि सात रंग आप देख पा रहे हैं। तो एक और Spectrum भी है जो आप नहीं देख पाते हैं, हम इसे कहते हैं इनविजिबल Spectrum. क्या आप इंफ्रारेड देख पाते हैं इजीली? जवाब है नहीं। क्या आप अल्ट्रावायलेट लाइट देख पाते हैं? जवाब है नहीं। हाँ, देखने के लिए थोड़ा सा आपको आ, कुछ अपरेटस की जरूरत पड़ेगी, मतलब नॉर्मली आप नहीं देख पाएंगे। क्या रेडियो वेव्स आप देख पाते हैं? क्या माइक्रोवेव आप देख पाते हैं? नहीं, नहीं, नहीं। तो ये सब क्या है? इनविजिबल Spectrum है। समझ गए? ये इनविजिबल Spectrum है। और विजिबल और इनविजिबल Spectrum दोनों जोड़ दें तो they are a part of the electromagnetic spectrum. ठीक है, विजिबल Spectrum तो एक बहुत छोटा सा हिस्सा है, वो जो सात रंग आपने देखे थे विबजियोर, वो तो एक बहुत छोटा सा पार्ट है बड़े से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Spectrum के। चलिए हम लोग पढ़ेंगे वो Spectrum जो रेड के बाद होगा। भाई विबजियोर में आ रहा था, विबजियोर आर था कि नहीं? तो रेड के बियॉन्ड जो Spectrum होगा उसका नाम होगा इंफ्रारेड, और वॉयलेट के बियॉन्ड जो होगा उसका नाम होगा अल्ट्रावायलेट। तो दो हो गए। आइए अब इन सबको देखेंगे, है ना। ध्यान देना है कि सबकी वेवलेंथ चेंज होने लगेगी। आइए हम आपको अभी दिखाने वाले हैं। फॉर्मूला एक बेसिक सा है, वो याद कर लीजिए। स्पीड ऑफ लाइट, सी का सिंबल है speed of light. Speed of light is frequency into wavelength. क्या? C that is speed is equal to frequency multiplied by wavelength. Clear है? ये है हमारा फॉर्मूला। अब आता है कि ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लाइट्स वेव्स हैं, ये वेव्स को कोई मटेरियल नहीं चाहिए होता है। जी हां, क्या लाइट को कोई मीडियम चाहिए क्या? तो लाइट भी क्या है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। पर क्या साउंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है? मेरा क्वेश्चन आपसे है जो अभी लाइव बैठे हैं, बताइए, हाँ यस या नो लिखिए। Is sound an electromagnetic wave? Type yes और no in the comment box. मैं आपके हर एक कमेंट का जवाब दूंगा, मुझे हर एक कमेंट यस पढ़ना है और उसका जवाब भी देना है। चलिए, अगर आप रीजन लिखेंगे तो शायद लाइक भी दे दूंगा आपको। चलिए, वेट रहेगा मुझे आपके यस का, नो का, और आपके यस नो के बाद अगर रीजन मालूम है तो रीजन भी लिखिए। क्या क्वेश्चन है? Is sound waves electromagnetic wave? Yes और नो, और अगर रीजन मालूम है तो ठीक है, रीजन देने पे आपको लाइक देने वाला हूं, पक्की बात है। चलिए आगे बढ़ता हूं।
तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की बात कर रहा था मैं, ये लाइट की वेव की बात कर रहा जिससे आप मुझे देख पा रहे हैं, है ना, जो लाइट मेरे ऊपर पड़ रही है इसी को तो आप देख पा रहे हैं। तो ये एक ऐसी वेव है जिसके लिए कोई मीडियम की जरूरत नहीं पड़ती है। इस वेव की स्पीड, हाँ, लाइट की स्पीड के बराबर है three into ten to power eight metre per second. Number याद कर लीजिए, ये नंबर याद कर लीजिए, three into ten to power eight metre per second. तो लाइट की क्या खास बात है, ये रिफ्लेक्शन भी करती है, रिफ्रैक्शन भी करती है, ना इलेक्ट्रिक फील्ड ना मैग्नेटिक फील्ड पे इस पे कोई फर्क पड़ने वाला है। पर ये सारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो Spectrum होती है, ये वेव्स होती हैं, ये ट्रांसवर्स वेव होती हैं। सर ट्रांसफर वेव, अरे भाई एक ऐसी वेव जो perpendicular to the direction of propagation move करती है। सुना ध्यान से, परपेंडिकुलर। देखिए आप इसको देखिए, सारी वेव्स कैसी दिख रही हैं आपको, परपेंडिकुलर जा रही हैं, 90 डिग्री पे मूव कर रही हैं, ठीक है। ऐसी वेव्स को हम लोग कहते हैं ट्रांसवर्स वेव। अब आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Spectrum का कितना छोटा सा हिस्सा है विजिबल Spectrum, मतलब विजिबल Spectrum सिर्फ ये हिस्सा है बस, पिद्दी सा, और ये बड़ा सा हिस्सा देखिए इस तरफ वॉयलेट लाइट है, ये रही वी वॉयलेट लाइट, तो इस वॉयलेट लाइट के बियॉन्ड शुरू होता है अल्ट्रा वॉयलेट, अल्ट्रा वॉयलेट से बियॉन्ड एक्सरे। हाँ, आपने कभी एक्सरे कराया होगा जब हाथ टूटा होगा तो कराया होगा ना एक्सरे कभी ना कभी, या किसी घर वाले का एक्सरे देखा होगा आपने जरूर। और उसके बाद गामा रेज, ठीक है। अब इधर आ जाइए, इस विजिबल लाइट में यहां पे आप देखिए क्या है, रेड है, तो रेड तो यहां पे खत्म हो जाएगी विजिबल लाइट, है ना, यहां रेड लाइट है ना, रेड के बियॉन्ड कौन सा है Spectrum, इंफ्रारेड Spectrum है, और उसके बियॉन्ड क्या है, रेडियो वेव्स। क्लियर है ना। आइए अब आपको देखते हैं, ये आपने देख लिया ओवरऑल हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Spectrum. अब हम इनके बारे में एक एक करके प्रॉपर्टीज जानेंगे, कहां से ये बने हैं ये भी समझते हैं। हमने स्टार्ट किया है गामा रेस के साथ। गामा खतरनाक रेस, एटॉमिक एक्सप्लोजन के दौरान जो रेज निकल रही हैं, न्यूक्लियर वेपन्स के एक्सप्लोजन से जो रेज निकल रही है वो गामा रेज है, सबसे खतरनाक। इन सारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में अगर आप मुझसे पूछेंगे which is the most dangerous waves, तो I will tell you gamma rays. Japan में क्या हुआ था जब एटम बम गिराए गए थे, गामा रेज से सब मर गए थे, गामा रेज से शरीर गल गया था, अंदर की सेल्स डिस्ट्रॉय हो गई थी, म्यूटेशन हो गया था, कैंसर हो गया था। इतनी खतरनाक होती है गामा रेज। तो गामा रेज सबसे ज्यादा एनर्जेटिक होती है, सबसे ज्यादा एनर्जेटिक होती है और वेवलेंथ सबसे लोएस्ट होता है। देखिए कितनी वेवलेंथ छोटी है, और जितनी ज्यादा वेवलेंथ छोटी है उतनी पेनिट्रेशन पावर ज्यादा होती है। तो इसकी पेनिट्रेशन पावर सबसे ज्यादा है, वेवलेंथ है पॉइंट वन एंगस्ट्रॉम, ठीक है। और क्या खास बात है, मैंने कहा रेडियो एक्टिव मटेरियल से ये पैदा होती है, जैसे यूरेनियम, थोरियम, प्लूटोनियम, अगर रेडियो एक्टिव मटेरियल्स जब अल्फा, बीटा, गामा रेज निकालते हैं, उनमें गामा रेज भी निकलती है। ये उनके एनर्जी पार्टिकल्स हैं जो ये रिलीज करते हैं स्पॉन्टेनियसली। कौन कौन रिलीज कर रहा है? न्यूक्लियर पार्टिकल्स रिलीज कर रहे हैं, उनका सेंटर रिलीज कर रहा है। ठीक है, आते हैं, ये फ्लोरेसेंस मटेरियल द्वारा पहचान ली जा सकती हैं। ठीक है, अगर इनको डिटेक्ट करना है कि कहीं गामा रेज पैदा हो रही है, कैसे आपको देख तो पाते नहीं है, तो मैंने कहा फ्लोरेसेंस मटेरियल इसको डिटेक्ट कर सकते हैं। एक ऐसा मटेरियल जिस पे लाइट स्ट्राइक करने पर, रेज स्ट्राइक करने पर वहां पे क्या होता है, दाग लग जाता है, उससे पता कर सकते हैं। और क्योंकि ये मैंने कहा सबसे ज्यादा पेनिट्रेटिंग पावर है, तो एक थिक मेटल प्लेट को भी पार कर जाती है, इसीलिए बहुत डेंजरस है। आते हैं, क्या यूज है आजकल इसका? मेडिकल साइंस में इवन कैंसर सेल्स को मारने के काम आ रही है। बहुत डेंजरस है पर याद रखिएगा। और इंडस्ट्रीज में वेल्डिंग में काम आ रही है। अगली रेज आते हैं एक्स रेज। अभी एक्सरेज कहां से पैदा होती हैं? आपने एक्सरे तो होते हुए देखा होगा अपने फैमिली मेंबर का या इवन तुम्हारा खुद का। हाँ, जवाब में लिख सकते हो अगर तुम्हारा कभी एक्सरे हुआ है तो। हाँ, you can write that if you have gone through an x-ray. आपने देखा होगा ये एक लाइट ब्लिंक करती है तेजी से और आपके बोन का स्ट्रक्चर आ जाता है। क्या कहते हैं, कितनी कमाल की टेक्नोलॉजी है ना। तो कैसे बनती है एक्सरे? अगर एक हाई एनर्जेटिक कैथोड रे को, cathode ray cathode ray negative ray होती है, एक नेगेटिव रे को क्या करते हैं, अगर एक हैवी मेटल पर स्ट्राइक करते हैं तो प्रोड्यूस होता है एक्सरे। समझ गए? एक्सरे बहुत स्ट्रांग वेव होती है, जैसे गामा रे बहुत स्ट्रांग होती है उससे थोड़ी कम स्ट्रांग होती है। पेनिट्रेशन पावर इसमें भी बहुत है, याद रखिएगा, तभी तो आपके हाथ को पार कर जाती है, इवन आपके बॉडी को पार कर जाती है, आपकी पूरी बॉडी का स्ट्रक्चर बता सकती है कि आपकी हड्डी कौन सी कहां है, किस शेप की है, कौन, ये एक्सरे बता सकती है। इनकी वेवलेंथ 0.1 से लेकर के 100 एंगस्ट्रॉन्ग तक हो सकती है। देखा, गामा रे से थोड़ी ऊपर की वेवलेंथ है इसके पास। इनमें इनमें क्या होता है, इनमें एक्टिव रेडिएशंस होती है। ठीक है, किससे एक्टिव होती है? अल्ट्रावायलेट रेज से थोड़ा एक्टिव रेडिएशंस होती है। अगेन इसको डिटेक्ट करना फोटोग्राफिक प्लेट या एक फ्लोरेसेंट मटेरियल डिटेक्ट करके बता सकता है। एक ऐसा मटेरियल होता है फ्लोरेसेंट मटेरियल बेटा, जिसपे लाइट स्ट्राइक करने पर या वेव स्ट्राइक करने पर क्या होता है, वहां पे पैच बन जाता है। ठीक है, फोटोग्राफिक प्लेट देखी है आपने, वो एक्सरे की प्लेट आती है ना, वो उसको कहते हैं फ्लोरेसेंट मटेरियल। ठीक है, शाइन करता है वो। और क्या कर सकता है, मैंने बताया हमारी बॉडी को पेनिट्रेट कर सकता है, बस बोन को पास नहीं कर पाता है, इसीलिए तो काम आ जाता है।
यूज क्या है बता दिया, आपके फ्रैक्चर्स को डिटेक्ट कर सकता है, डायग्नोस कर सकता है, एटॉमिक अरेंजमेंट ऑफ क्रिस्टल्स को स्टडी करने की मदद करता है। हाँ, एटम के पार्टिकल के क्रिस्टल्स को स्टडी करने में मदद करता है। और क्या काम है, इवन डिटेक्टिव्स लोग, आपने देखा होगा कि जब जहां पर रेलवेज हैं आजकल, वहां पर एक्सरे मशीन्स लगी हुई है। क्यों? अरे एयरपोर्ट में भी लगी हुई है एक्सरे मशीन, सोचिए क्यों? ताकि अगर कोई व्यक्ति वहां से गुजरे और या तो वहां से आपके लगेज पास हो तो पता चल जाए कि उस लगेज में कोई प्रेशियस मेटल तो नहीं है। पता है कि नहीं आपको? कैसे पता चल जाता है आ, पुलिस वालों को आ, कि इसमें गोल्ड रखा है? वो एक्सरे मशीन से उसका बैग पास होता है ना, तो पता चल जाता है। यस, तो प्रेशियस मेटल को डिटेक्ट करने में मदद करता है ये एक्सरे मशीन्स। हाँ, आजकल सारे बड़े एयरपोर्ट्स में और इवन स्टेशंस में भी लग गई है एक्सरे मशीन्स। आपकी बैग की चेकिंग में काम आ रहा है। I am very sure आपके साथ भी बैग चेकिंग के लिए गया होगा आपका, है ना। आइए अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस की बात करते हैं, अगले टाइप के रेडिएशंस की बात करते हैं। तो अल्ट्रावायलेट ये कहां से पैदा होती है? सूरज की रोशनी में अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस होता है और इस अल्ट्रावायलेट लाइट को रोकता है ओजोन। अगर ओजोन नहीं होता तो अल्ट्रावायलेट रेज बहुत आसानी से हमारी धरती में आ जाती और शायद आपको स्किन बर्न्स और स्किन कैंसर और इवन स्किन इरिटेशन होता। तो थैंक्स टू ओजोन लेयर, है ना, एक लेयर है जो स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है ऑक्सीजन की। तो अल्ट्रावायलेट लाइट, है ना, और कहां पैदा होती है? स्पार्क्स में भी निकलती है। जब कहीं स्पार्किंग हो रही होती है तो क्या होता है इसमें? तो अल्ट्रावायलेट वॉयलेट के बियॉन्ड का Spectrum है, वॉयलेट के बियॉन्ड है, ध्यान दीजिएगा, वॉयलेट के बियॉन्ड है। तो ये एक ऐसा मटेरियल है, एक ऐसी रेडिएशन है जो क्वार्ट्ज को भी पार कर सकती है, ठीक है, पर ग्लासेस से एब्जॉर्ब हो जाती है। क्वार्ट्ज नाम का मटेरियल है, उसको पार कर जाती है, पर अगर शीशा होगा तो एब्जॉर्ब हो जाएगा। इसका मतलब है अगर अल्ट्रावायलेट राइज से बचना है तो बस ग्लास लगा दो, ठीक है। और ये लाइट की स्पीड से ट्रेवल करती है, लाइट की speed three into ten to power eight है, स्कैटर हो सकती है डस्ट पार्टिकल द्वारा। और खास बात है laws of refraction reflection follow करती है, फोटोग्राफिक प्लेट सबको डिटेक्ट कर सकती है, फ्लोरेसेंट मटेरियल कर सकती है, हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है, स्किन कैंसर कॉज कर सकती है। इसीलिए घर से बहुत धूप हो तो मत निकलो, कहा जाता है ना, या निकलो तो कैप पहन के निकलो, हाथ में बड़े बड़े ग्लव्स पहन के निकलो। क्यों? क्योंकि ये आपके स्किन बर्न्स हो जाते हैं, वो टैनिंग हो जाती है स्किन की, क्या कहते हैं, स्किन टैन पड़ जाता है, काला पड़ जाता है। बहुत समय तक आप धूप में रहिए, आप काले हो जाएंगे। इसीलिए अंग्रेज गोरे भी रहते हैं, पता है कि नहीं है? कभी सोचा है अंग्रेज गोरे क्यों हैं? क्योंकि वो हायर एल्टीट्यूड्स में रह रहे हैं। हाँ, लंदन या ब्रिटेन जो है या यूरोप है, वो कहां पर है? इंडिया से बहुत हाई एल्टीट्यूड्स में है। तो जब उनका लेटीट्यूड हाई है, ऊंचे लेटीट्यूड पे, तो वहां सनरेज क्या है, स्लांटिंग है। हमारी तरह डायरेक्ट सनरेज नहीं है। हम लोग ट्रॉपिक्स में रह रहे हैं। इंडिया ट्रॉपिक्स में है, ठीक है, इसीलिए हम लोग काले हो जाते हैं। चलो अब याद रहेगा ना, अल्ट्रावायलेट रेज हमें काला कर रही है। अब यूज क्या है, मैंने कहा स्टरलाइजिंग की है, क्योंकि जर्म्स को मारने की शक्ति है अल्ट्रावायलेट रेज में। अगर आपके पास कोई ऐसा जर्म वाला पदार्थ है, मान लीजिए सिरिंज है, डॉक्टर्स के पास जैसे सिरिंज होते हैं, बहुत सारे औजार होते हैं ना ऑपरेशंस के, तो डॉक्टर उसको स्टरलाइज कैसे करते हैं, उसमें जर्म्स कैसे हटाते हैं, साबुन से धोते हैं क्या डॉक्टर? जी नहीं, अल्ट्रावायलेट लाइट में उसको पास कर देते हैं, सारे जर्म्स एकदम साफ। और detecting the purity of gems, अगर जेम पता करना है कि वो जो कीमती पत्थर है, वो डायमंड है, क्या वो प्योर है कि नहीं है, अल्ट्रावायलेट लाइट से पता कर सकते हैं। विटामिन डी पैदा करता है अल्ट्रावायलेट लाइट बॉडी में, और लास्ट में हमारे प्लांट्स का जो फूड है वो भी अल्ट्रावायलेट लाइट की वजह से ही हो रहा है। अरे भाई फोटोसिंथेसिस, सनलाइट नहीं मिलेगी तो कैसे होगा, समझ रहे हो? इसीलिए जरूरी है अल्ट्रावायलेट लाइट, खराब भी है तो अच्छा भी है। अब आते हैं विजिबल लाइट्स, तो हमने डिस्कस किया विबजियोर हमारी विजिबल लाइट है और इसका Spectrum 4000 से शुरू होता है, 8000 एंगस्ट्रॉम तक जाता है, ठीक है ना। इसका वेवलेंथ 4000 किसका है, वॉयलेट का है, और 8000 एंगस्ट्रॉम किसका है, रेड लाइट का, डिस्कस किया था। तो ये विजिबल Spectrum है हमारे पास, ये सन हो गया, इलेक्ट्रिक बल्ब हो गया। चलिए विजिबल Spectrum वो जो हमें और आप जो अभी मुझे आप देख पा रहे हैं वो विजिबल Spectrum की वजह से मुझे देख पा रहे हैं ना। कुछ कलर देख पा रहे हैं मेरे शरीर पे ना, है ना, कलर बता सकते हैं ना, मेरा स्क्रीन पे कलर देख पा रहे हैं, विजिबल Spectrum. अब आता है इंफ्रारेड, रेड के बियॉन्ड हम शुरू करने जा रहे हैं। इंफ्रारेड कहां से पैदा होता है, रेड हॉट बॉडीज। ये रेड हॉट बॉडीज क्या होता है, सोचिए आपने कभी आयरन को मेल्ट होते हुए देखा है, किसी दूसरे मेटल को जिसको आपने एकदम गर्म कर दिया वो लाल हो गया है। जी हां, वही है इंफ्रारेड। आपके घर में भी ऐसा होता है। एग्जाम्पल दूं, चलिए मैं साबित करता हूं। ठंडी के दिनों में तुम्हारे घर में जो हीटर जलाया जाता है उसमें क्या होता है, यही इंफ्रारेड रेडिएशंस निकलती हैं। आपके जो घर, ठंडी के दिनों में आपके घर में जो हीटर जलाया जाता है उसमें क्या लगा है, उसमें टंगस्टन लगा है भाई, उसमें जो कॉइल लगी है वही इंफ्रारेड रेडिएशंस कॉइल पैदा कर रही है, क्योंकि वो एकदम रेड हॉट हो जाती है। आपने देखा होगा इवन जो हमारे यहां पहले जो बल्ब हुआ करते थे, जिसे हम इनकैंडेसेंट बल्ब कहते हैं, जो पहले पीली रोशनी देते थे बल्ब, है ना, आजकल हम लोग ये एलईडी बल्ब यूज कर रहे हैं ना, तो वो जो बल्ब पुराने वाले बल्ब होते थे वो भी इंफ्रारेड रेडिएशंस प्रोड्यूस करते हैं। अगेन इनकी प्रॉपर्टी सेम होती है जो लाइट की प्रॉपर्टी होती है, ये भी रिफ्रैक्शन करते हैं, ये भी रिफ्लेक्ट करते हैं, और खास बात है कि ऑर्डिनरी फोटोग्राफिक फिल्म्स को इफेक्ट नहीं डालते हैं, इसीलिए जो जहां पे फिल्म्स प्रोड्यूस होती हैं, क्या चीज, जहां पे फोटो फिल्म्स प्रोड्यूस होती हैं वहां पर इंफ्रारेड लाइट लगी होती है, क्योंकि वो फिल्म पर इफेक्ट नहीं डालती है। समझ गए, फोटोग्राफिक फिल्म पर इफेक्ट नहीं डालती है, पर एक glass ultra ultraviolet light sorry infrared light को एब्जॉर्ब कर सकता है। इसका मतलब है कि अगर कहीं पे हीटर जल रहा हो, आप उसके आगे, यस, अपने और हीटर के बीच में ग्लास रख दीजिए, क्या हो जाएगा, आपको गर्म हवा या गर्मी नहीं महसूस होगी। करके देख लीजिएगा अपने आसपास, बस क्या करिए, एक ग्लास लगा दीजिए। और क्या खास बात है, इसको महसूस करना बहुत आसान है। इसको फाइंड करने के लिए आप थर्मोपाइल का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि एक ब्लैक एंड बल्ब थर्मामीटर की तरह काम करता है। और क्या खास बात है, यूजेस क्या कर सकते हैं इस इंफ्रारेड का, कुछ यूज है क्या हमारी लाइफ में? बहुत यूज है, बड़े कमाल की इंफ्रारेड लाइट होती है। हाँ, जो पेशेंट्स जिनको दर्द रहता है, बदन दर्द रहता है, पीठ दर्द रहती है, है ना, अक्सर आपने देखा होगा कि एक बैग आता है जिसमें वो लोग गर्म पानी भरते हैं, पाउच टाइप का होता है, लगाते हैं इसके पाउच को और अपनी पीठ में रखते हैं। देखा होगा, दादा दादी भी यूज करते होंगे आपके, है ना। पीठ दर्द बदन दर्द के लिए एक पाउच आता है, है ना, लेदर टाइप का, सॉरी रबर टाइप का होता है, उसमें गर्म पानी डालते हैं, वो है। तो थियोप्रेटिक मतलब हीटिंग करने के लिए, है ना, ये हॉट बैग्स होते हैं टाइप के, ये शरीर को गर्म करके क्या करते हैं, राहत देते हैं। जी हाँ। और किस काम आता है, मैंने कहा रात में फोटोग्राफी करनी हो, मिस्ट या फॉग में फोटोग्राफी करनी हो, इंफ्रारेड कैमरा ले जाओ, बड़े मजे से कैमरा करोगे। आपको पता है जो लोग ठंडी के दिनों में गाड़ी लेके निकलते हैं बाहर, हाईवे पे निकलते हैं, उनको इंफ्रारेड लाइट लगवा लेनी चाहिए अपनी गाड़ियों में। आपको पता है एरोप्लेन्स भी ठंडियों में कैसे लैंड कर जाते हैं एयरपोर्ट्स में, कैसे एयरपोर्ट वाले डिटेक्ट कर लेते हैं कि ये हमारा है, ये इंफ्रारेड लाइट का कमाल है। इंफ्रारेड लाइट से ही एरोप्लेन्स में और एरोपोर्ट्स में क्या होता है, आपस में कनेक्शन हो जाता है, वो लोग पहचान जाते हैं जी। और इंफ्रारेड लैंप्स का यूज होता है डार्क रूम में, मैंने बताया, जहां पे फोटोग्राफिक फिल्म्स बनती हैं, जहां पे फिल्म्स डेवलप होती हैं। और सिग्नल्स में, वॉर में मैंने कहा बहुत यूज आता है, क्योंकि जल्दी किसी से एब्जॉर्ब नहीं होता है। और टीवी में आजकल क्या है, आप रिमोट आगे ध्यान से देखिए, रेड लगी लाइट लगी हुई है आपके टीवी का रिमोट, आप ध्यान से देखिएगा मेरे कहने पर। हाँ, आजकल जो रिमोट्स हैं वो इंफ्रारेड लाइट वाले बने हुए हैं, आगे छोटी सी इंफ्रारेड लाइट बनी हुई है, बल्ब बना हुआ है, चेक करके देखिएगा आज। आइए अब अगली अगली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Spectrum की बात करते हैं, नाम है माइक्रोवेव्स। तो आपके घर में माइक्रोवेव अवन तो पक्का होगा, कंफर्म मैं कह सकता हूं, है ना। आज हर घर में आ गया है माइक्रोवेव अवन, कमाल की चीज है, कुछ ही पलों में खाना गर्म कर देता है।
पर सोचिए क्या ऐसी ताकत है उसके अंदर, दिखती भी नहीं है कोई चीज उसके अंदर, तो वो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Spectrum, क्योंकि वो दिखता नहीं है भाई, पर इतनी ज्यादा हीट होती है कि कुछ ही पलों में खाना गर्म हो जाता है, है ना। तो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में होता है क्रिस्टल ऑक्सीलेटर। क्या होता है उसके अंदर? क्रिस्टल ऑक्सीलेटर। और किस काम आ सकता है? सैटेलाइट कम्युनिकेशन के काम आ सकता है, एटॉमिक और मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर को अंडरस्टैंड करने में, उसके कंपोजिशन को जानने में मदद कर सकता है। और तो और मैंने खाने का एग्जांपल दिया, कुकिंग में बताया। हाँ, आजकल केक बनते हैं बहुत तगड़े, बहुत बढ़िया केक बनते हैं ओवन में, क्या कहते हैं, आपने भी जरूर बनाया होगा, आपके घर में भी जरूर केक बना होगा, पर वो केक किसमें बना होगा? माइक्रोवेव ओवन में। और खाना वाना गर्म भी तो कर ही सकते हैं। अब आता है रेडियो वेव, लास्ट टाइप की वेव पढ़ने जा रहे हैं। हाँ, ये लास्ट वेव है, हाँ तैयार रहिए। और लास्ट वेव है रेडियो वेव। हम इन सारी वेव्स के बारे में जिसके बारे में डिस्कस कर रहे थे, ये सब part of the electromagnetic radiations हैं। अब आता है रेडियो वेव्स। अरे भाई, रेडियो में टेलीविजन से निकलने वाले सिग्नल्स, इवन आपके जो मोबाइल है, हाँ भाई कहां है मेरा मोबाइल, हाँ आपके मोबाइल में भी ये ये वाला रेडियो वाला वेव है। सर कहां है मेरे मोबाइल में, हमको तो नहीं दिखता है। अरे भाई ये इनविजिबल Spectrum है ना, इनविजिबल लाइट है ना, इनविजिबल रेज है, और जाती है कहां पर? ऊपर सैटेलाइट पर। जो आप मोबाइल यूज कर रहे हैं उस मोबाइल से रेडिएशन जा रहे हैं आयनोस्फीयर में, जहां पर रेडियो सिग्नल्स होते हैं, और वहां से सिग्नल पहुंचते हैं टावर पर, जिस टावर से आपको कनेक्ट करना है। अब सोचिए कितना तेजी से लाइट की स्पीड जाती होगी, three into ten to power eight. तो ये सबसे लॉन्गेस्ट वेवलेंथ होती है, समझ ही गए हो, क्योंकि टीवी और रेडियो दूर दूर के सिग्नल्स कैच करते हैं। सबसे लॉन्गेस्ट वेवलेंथ होती है। और खास बात क्या होती है, इनकी वेवलेंथ है ten to the power eleven, बाप रे सबसे हाईएस्ट है टेन टू द पावर इलेवन. और क्या खास बात है, ये इसमें वो सारी प्रॉपर्टीज है जो बाकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में है। मैंने सारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की प्रॉपर्टी एक बताई, वो कॉमन बताई कि these waves show the property of refraction, reflection, they have the speed of light, ये सब कॉमन प्रॉपर्टीज था। They are not deflected by electric and magnetic field, इन दोनों फील्ड से इन पर कोई डेविएशंस नहीं होता। ये सब रूल ये सारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में आता है, सिर्फ रेडियो वेव्स की बात नहीं कर रहा हूं, सारे में आप यही same point same point same point repeat करते जाओ, ठीक है। आप देखोगे सब में ये पॉइंट रिपीट होगा। अब यूज किस काम आता है, हाँ किस काम आता है, तो ये यूज आता है रडार कम्युनिकेशन में, रेडियो एंड टेलीविजन ट्रांसमिशन में, रेडियो एंड टेलीविजन। हाँ हाँ, अब आप पूछेंगे सर आपके पास इतनी सारी जानकारी, इतनी सारी इंफॉर्मेशन कहां से आ रही है? तो मैंने आपके ढेर सारे कंटेंट्स निकाले हैं, यूज किए हैं और मैं यूज कर रहा हूं आजकल आप लोगों के लिए एजुकार्ट का। हाँ, मैंने अब आप लोगों के लिए क्या कर रखा है, एक स्पेशल हेल्प ले रखी है एजुकार्ट से, जिसमें आपके लिए ढेर सारा कंटेंट्स, ढेर सारे नोट्स, ढेर सारे पीडीएफ्स आपको हम देने वाले हैं। जी, किसको? एजुकार्ट को। आइए एक बार थोड़ा सा दिखाते हैं। चलिए अब आपको दिखाने वाले थे, ठीक है, अब आपको बेसिकली बताने चाहते थे कि जब आप यूज कर रहे हैं, हाँ, अगर आपने ऑलरेडी, हाँ, जो लेटेस्ट मटेरियल है एजुकार्ट का ले लिया है तो I am very sure अब आप उसमें से पढ़िए भी। You have to spend time in it, क्योंकि अगर आपने बुक्स लिए है और आपने बुक बंद करके रख दिया है, क्या लगता है आपको नॉलेज मिल पाएगी? क्या आप अच्छे स्कोर कर पाएंगे? नहीं। अब आप उसका बेस्ट यूज करिए। हर वो चैप्टर जो हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं, इवन हम भी आपको बहुत सारे नोट्स, बहुत सारे कंटेंट जो एकदम लेटेस्ट है 24 सिलेबस के, उसी यस उसी एजुकार्ट से निकाल करके आपको देंगे और आपकी हेल्प करने की कोशिश करेंगे। और आपको बार-बार यही कहूंगा कि आप जो बेस्ट ऑफ the best चीज हो उस पे फोकस करिए और बहुत डेविएट, बहुत ज्यादा ना इधर उधर मत जाइए, क्योंकि आप जब बहुत ज्यादा इधर उधर जाएंगे तो आप अपने आप को कंफ्यूज कर लेंगे, क्योंकि आजकल रिसोर्सेज बहुत मिल रहे हैं और हर जगह से मिल रहे हैं, तो आप उससे कंफ्यूज हो सकते हैं। और यह भी हो सकता है कि आप फिर क्या हो जाएंगे, कहीं भी पहुंच नहीं पाएंगे, जो आप चाहते हैं शायद वो पूरा हो नहीं पाएगा। हाँ, जो आपकी मंजिल है वही मेरी भी मंजिल है। चलिए, this brings to the end of the chapter. हाँ, आज का जो टॉपिक था spectrum, we have finished entirely, क्योंकि ये कंसेप्ट्स अब आपको हर जगह यस लगाने हैं इस पूरे चैप्टर में। तो मिलते हैं अगले लेसन वीडियो में। पर एक रिक्वेस्ट करूंगा बार-बार आप लोगों से कि सिर्फ और सिर्फ वेट मत करिए। हाँ, सिर्फ और सिर्फ वेट मत करिए, साथ में उसको देखिए, लगाइए, प्रैक्टिस करिए। And the most important thing, जब हम आपके साथ रिकॉर्डेड वीडियोस भेज रहे हैं आपको, आपको भी क्या करना है, उन रिकॉर्डेड वीडियोस के साथ लिखना है, नोट बनाना है, क्योंकि अगर देखने से ही सारा इजी हो जाता तो क्या कहते हैं, तो कोई जरूरत थी करने की? क्या टेंथ इतना ही आसान होता? तो नहीं, टेंथ आसान है, हाँ मैं कह रहा हूं टेंथ आसान है, बट आपको क्या करना है, एक सिस्टमेटिक तरीके से तैयारी करनी है। आपको एक टाइम बाउंड क्या करना है, चैप्टर्स प्रिपेयर करना है और किसी का वेट नहीं करना है। अगर आप सोच रहे हैं कि आपको लास्ट दिनों में अचानक पढ़ लूंगा और अचानक बहुत अच्छे नंबर आ जाएंगे, तो नंबर तो आ सकते हैं, मैं मान सकता हूं, पर बहुत अच्छे आएंगे या वो नंबर आ जाएंगे जो आप सोच रहे हैं, तो शायद नहीं होगा। अच्छा, कुछ मुझे और आपको दिखाना है अभी मैं आपके साथ एक कहां गया, कहां है इसमें? हम्म, आइए कुछ आपको इसके एप्लीकेशंस बता दूं सिर्फ, ठीक है। ये आपको रटने नहीं है, कंसेप्ट समझने हैं आपको। जैसे एक रीजन है कि स्कैटरिंग ऑफ सनलाइट, देखिए वो क्या रहा है, जब सन की लाइट हमारे अर्थ पे आ रही है, ठीक है, ये रहा सन, ठीक है, और ये रहे हम अर्थ, ठीक है। सन की लाइट जब हमारे अर्थ तक आ रही है, रास्ते में बहुत लंबा, यस बहुत बहुत लंबा गैप है हमारे सन और अर्थ के बीच में, अप्रॉक्सीमेटली 149 मिलियन किलोमीटर, इतना लंबा गैप है। तो लाइट को इतना ट्रेवल करके आना पड़ता है हमारे पास। बीच में क्या होता है, कई सारे मीडियम से लाइट क्या हो जाती है, बेंट होती रहती है। हाँ, क्योंकि अलग अलग क्या है, लेवल्स ऑफ लाइट, कहीं पे वैक्यूम है, है ना, कहीं पे प्लाज्मा होगा, कहीं पे कोई और मटेरियल, यस, उनसे लाइट रे क्या करती रहती है, बेंट होके हम तक पहुंचती है। अब लाइट जब अर्थ पे आ जाती है, अर्थ में क्या पाया जा रहा है, अर्थ में डिफरेंट लेयर्स ऑफ एयर पाई जा रही है, प्लस पाया जा रहा है अर्थ में खूब सारा डस्ट, इसी की वजह से लाइट क्या हो रही है, स्कैटर हो जा रही है। और इसी स्कैटरिंग की वजह से ये फिनोमेना होते हैं। स्कैटरिंग ऑफ द सनलाइट की वजह से सनलाइट स्कैटर होती है और red colour of the sunlight आपको अर्ली मॉर्निंग में, सनराइज के समय में और इवन सनसेट में दिखाई देता है। कभी महसूस किया ये बात को, क्यों रेड कलर दिखाई देता है अर्ली मॉर्निंग में, क्यों लाल आपको आसमान दिखाई देता है, कभी सोचा है? क्योंकि मॉर्निंग के टाइम पे रेड ही वो लाइट है जो सबसे कम बेंट करती है और आसमान में सूरज के डूब जाने के बाद भी आपको दिखाई देती है। हाँ, सूरज के चले जाने के बाद भी आसमान दिखती है, क्योंकि वो सबसे लीस्ट बेंड करने वाली लाइट है, सबसे ऊपर रह जाती है। यही चीज इवनिंग में भी होता है। और आसमान दिन के समय व्हाइट क्यों हो जाता है? Why the sky is white at the noon, कभी सोचा है आपने? देखिए नून में क्या हो रहा है, डायरेक्ट सनलाइट हमारे ओवरहेड पे पड़ रही है, हमारे ऊपर सन पे क्या हो रहा है, डायरेक्ट सनलाइट पड़ रही है। जब डायरेक्ट सनलाइट पड़ेगी हमारे, हमारे ओवरहेड पे तो क्या होगा, इमेजिन करिए आपके पास डायरेक्ट सनलाइट पड़ रही है, आपका अर्थ का और सन का डिस्टेंस क्या है, सबसे लोएस्ट है, तो सातों रंग एक साथ नीचे आ रहे हैं, इसीलिए व्हाइट लाइट दिखाई देने लगती है, because total of the seven colours become white light. और ब्लू लाइट आसमान में क्यों दिखाई देती है, आसमान नीला क्यों है, क्या और क्या आसमान नीला है भी, क्या कहते हो? अगर अभी हम लोग यस रात के टाइम पे हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे तो आसमान काला दिख रहा है, दिन के समय आसमान नीला दिखता है। तो अगर रॉकेट लेके दिन में जाएंगे, जैसे ही हम अपने एटमॉस्फेयर को क्रॉस करेंगे देखेंगे आसमान काला है और हमको सारे स्टार्स दिखाई देंगे। सच कह रहा हूं ये बात, सर दिन में भी? हाँ भाई दिन में भी, दिन में मॉर्निंग में, अर्ली मॉर्निंग में रॉकेट लेके ऊपर चले जाएं हम लोग, और जैसे ही हमारा एटमॉस्फेयर पार करेंगे देखेंगे कि पूरा डार्क है। तो ऐसा क्यों? तो लॉजिक बहुत सिंपल है। हमारे एटमॉस्फेयर के, यस, एयर के ग्लोब में चारों तरफ जहां पे हमारे पास एनवेलप ऑफ एयर है, यहाँ पे क्या है, वाटर वेपर है, डस्ट पार्टिकल है, सनलाइट एंटर करके क्या हो जाती है, यहाँ पर स्कैटर हो जाती है। और सबसे ज्यादा डेविएट, सबसे ज्यादा बेंड करती है कौन, वायलेट लाइट। और इसी की वजह से क्या हो जाता है, स्काई ब्लू दिखाई देता है। और सबसे बड़ा रीजन है कि जो ओशन बॉडीज हैं, वाटर बॉडीज हैं, इस पे जब लाइट जा रही है तो वो भी एक क्या कर रहा है, प्रिज्म का रोल प्ले कर रहा है। हाँ, प्रिज्म का रोल प्ले कर रहा है हमारा कौन, हमारे वाटर बॉडीज, हमारे ओशंस। और वहां पर क्या हो रहा है, सनलाइट क्या हो जा रही है, ब्लू रंग जो सबसे ज्यादा बेंड करता है, सबसे ज्यादा स्कैटर होता है, वो हमको नजर आ रहा है। और क्योंकि सन की लाइट ओशन से, ओशन से रिफ्लेक्शन कहां आ रहा है, हमारे एटमॉस्फेयर पे, इसीलिए ऊपर देखने पर आसमान क्या दिखाई देता है, नीला दिखाई देता है। यह है लॉजिक। हाँ हाँ, आपने सोचा होगा इसको। नेक्स्ट है व्हाइट क्लाउड्स क्यों है, तो क्लाउड्स हमारे अर्थ के बहुत नजदीक है, है ना, बहुत नजदीक है। और रेड लाइट डेंजर में क्यों यूज होती है, मैंने तो डिस्कस कर ही लिया है। तो बेसिक आइडिया आपके साथ हमने डिस्कस कर लिया है। एक एग्जाम्पल के साथ मैं ये कहना चाहता हूं कि आपको अपने आसपास साइंस देखनी है, महसूस करनी है, रीजन फाइंड करना है किसी चीज का। कोशिश करिए कि आप जानिए what is there near you, around you and why it is there. तो this brings to the end of the chapter. Yes, ये एक बेसिक चीज थी जो आपको आनी चाहिए। Short questions may be asked on reason on this scattering of light. So this brings to the end, end, end and finally end. और एक रिकमेंडेशन मेरा आपके लिए रहेगा कि आप अपनी तैयारी एजुकार्ट के साथ करें, और मैं भी आपको क्या करूंगा, उसके best of the best resources provide करता रहूंगा। मिलते हैं, बाय, टेक केयर।